सभी व्यूअर्स को मेरा नमस्कार। Chapter 13 exponents and power, most important chapter 7th class math ये शुरू करने जा रहे हैं। लो पहले तो इनका मीनिंग ये समझें, EXPONENTS AND POWERS क्या क्या मीनिंग होता है। और जहाँ लिखा हुआ है एक्सपोनेंशियल फॉर्म, लो इसको अच्छी तरह समझते हैं। देखो जी, मैंने लिखा हुआ 125, इसके मैं फैक्टर बना देता हूँ ऐसे, पाँच पच्ची एक सौ पच्ची पच्ची पाँच एक सौ पच्ची पच्ची आ गया, पंजो पंजा पच्ची, तो ये बन गए इसके फैक्टर एक सौ पच्ची के। ये ये प्राइम फैक्टर है, five multiplied by five multiplied five equal to five की पावर कितनी आ गई, थ्री। इसका मतलब होता है फाइव कितनी बार मल्टीप्लाई हो रहा है, थ्री टाइम्स। हुन इसमें जो ये पावर है ऊपर वाला ही, इसे बोलते हैं एक्सपोनेंट, इसे नीचे वाले को बेस बोलते हैं। जो नीचे वाली नंबर होता है ना, वो बटों में भी हो सकता है, माइनस भी में हो सकता है, प्लस में भी हो सकता है। तो इसे ऐसे भी बोल सकते हैं five raised to power three. लो एक बार फिर समझ लें, जैसे मैंने लिखा x की पावर थ्री, ये x base है, ऊपर वाली पावर a है, जी इसे एक्स एक्सपोनेंट बोलते हैं। तो इसे ऐसे भी बोल सकते हैं x raise to power a। लो ये five is base and three is exponent, जब ऊपर वाली पावर उसको एक्सपोनेंट भी कह देते हैं। फाइव जो ये बेस है। अब और एग्जांपल देखते हैं, ये सिक्सटीन बाई एटी वन है, मैंने सिक्सटीन और एटी वन के जो देखो फैक्टर बना दिए जी, आपको आती ही है। Two multiplied by two multiplied by two multiplied by two, ऐसे three multiplied by three multiplied by three multiplied by three ये बन गए। अब इनको मैं सेपरेट कर देता हूँ, two by three multiplied by two by three multiplied by two by three multiplied by two by three. तो अब टू बाई थ्री की कितनी पावर बन गई, वन टू थ्री फोर। तो इसे मैं लिखूँगा टू बाई थ्री की होल पावर फोर। होल लफ्ज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, होल मैंने सारा। टू बाई थ्री ये बेस बन गया, फोर इसका एक्सपोनेंट बन गया। इसे ऐसे भी बोल सकते हैं two by three raised power four. अब और बात देखो, ये माइनस वन है, अगर इसकी पावर वन है, थ्री है, फाइव है, अगर ऑड नंबर है, ऑड नंबर आपको पता ही है कौन से होते हैं, वन थ्री फाइव, जो दो के टेबल में नहीं आते, जो दो के मल्टीपल नहीं है, वन थ्री फाइव, जीरो को छोड़ के जीरो नहीं कंसिडर करना बीच में, seven nine eleven, these are all odd numbers. Even number आपको पता ही है, जो दो के मल्टीपल है, टू फोर सिक्स एट टेन ऐसे।
अगर माइनस वन की पावर वन है तो माइनस वन ही रहेगा। माइनस वन की पावर अगर थ्री है तो इसका मतलब minus one multiplied by minus one multiplied by minus one, जब माइनस से माइनस कट गया तो माइनस वन ही बचा। माइनस वन की पावर फाइव है तो माइनस वन को फाइव बार लिखेंगे, तो जे माइनस से माइनस कट गया, जे माइनस से माइनस कट गया तो कितना आ गया माइनस वन। इसका मतलब है अगर पावर्स ऑड होंगी तो माइनस वन की रेज्ड पावर अगर ऑड नंबर है कोई one three five seven nine eleven so on, तो माइनस वन ही आएगा, तो माइनस साइन साथ में आएगा। अगर इवन पावर्स है तो आप देखते हैं इवन पावर है, जैसे minus one multiplied by minus one दो बार हो गया मल्टीप्लाई, तो जे माइनस से माइनस कट गया तो वन आ गया। अगर पावर फोर है तो मैं फोर बार लिखूंगा, जे माइनस से माइनस कट गया, माइनस से माइनस कट गया तो वन ही रहा ना। सिक्स हो तो मैं माइनस वन को सिक्स बार लिखूंगा, माइनस जे आपस में कट जाएंगे तो माइनस वन की होल पावर सिक्स कितना आ गया वन। कहने का मतलब है अगर इवन नंबर चलेंगे तो जो माइनस वन की पावर अगर इवन है, जो एक्सपोनेंट इवन नंबर है तो वन आएगा, माइनस ख़त्म हो जाएगा। ये बात याद रखनी है। ऑड है माइनस वन की होल पावर ऑड नंबर है कोई तो माइनस रहना है। अगर माइनस वन की अगर होल पावर इवन नंबर है तो वन ही केवल रहेगा, माइनस ख़त्म हो जाएगा। जैसे माइनस तीन की होल पावर थ्री है ना, तो इस जे इसमें माइनस रहना ही रहना क्योंकि ऑड नंबर है, तीन तिया नौ, नौ तिया सताई, तो ऐसे हम लिख सकते हैं। ऐसे माइनस फाइव की होल पावर फोर है, जे इवन नंबर है तो माइनस तो ख़त्म हो गया, पंजू पंजा पच्ची गुणा पच्ची गुणा ऐसे मल्टीप्लाई होगा ना, फाइव गुणा फाइव गुणा फाइव। वैसे तो हम माइनस फाइव गुणा माइनस फाइव गुणा माइनस फाइव गुणा माइनस फाइव करते हैं ना, तो हम सीधा ही इसका आंसर हम ऐसे लिख सकते हैं। अगर हायर क्लासेस में हम ऐसे यूज़ करेंगे तो लिखेंगे माइनस तो ख़त्म हो गया, पंजू पंजा पच्ची, पच्ची पंजा एक सौ पच्ची, पंजा छः सौ पच्ची, तो मैं सीधा ही लिख दूंगा सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो माइनस जे ख़त्म हो गया, इवन में ख़त्म हो गया। अगर रेज्ड पावर इवन नंबर है, एक्सपोनेंट इवन नंबर है, तो माइनस ख़त्म हो जाएगा। तो एक बार और समझ लो, जैसे ये मैंने माइनस थ्री ऐसे ब्रैकेट में डाल के पावर टू लिखा हुआ है ना, इसका मतलब माइनस थ्री की होल पावर टू, होल मैंने इसकी सारी है, तो इसे हम ऐसे लिखते हैं minus three multiplied by minus three, क्योंकि इवन नंबर है, माइनस तो ख़त्म हो गई, तीन तीन नौ आ गया। अगर मैं ऐसे बोलूँ minus three raise to power two, तो फिर ये होल ना ना हुई तो माइनस है ही है, इसका मतलब माइनस थ्री गुना थ्री ऐसे, इसका ये मीनिंग है, तो इसमें माइनस नाइन आएगा। ये बात याद रखनी है।